नमस्ते बच्चों, साई राम। बच्चों, हम मात्राओं के बारे में पढ़ रहे थे और अब तक हमने कौन कौन सी मात्राओं को पढ़ा? तो अब तक हमने आ की मात्रा, ई की मात्रा, ई की मात्रा और ऊ की मात्रा पढ़ा। तो बच्चों, आज हम ऊ की मात्रा पढ़ेंगे। हम क्या पढ़ेंगे? ऊ की मात्रा, ठीक है? यह है ऊ और ये है ऊ की मात्रा। और लास्ट क्लास हमने क्या पढ़ा था? ऊ, ये है ऊ, हमने पढ़ा था ऊ की मात्रा, ठीक है? ये है ऊ, ये है ऊ की मात्रा। तो बच्चों, ऊ की मात्रा पढ़ने से पहले हम एक कविता पढ़ेंगे, वो है ऊ की मात्रा से है, ठीक है? तो हम एक कविता पढ़ेंगे जिसमें ऊ की मात्रा है, उसके बाद हम ऊ की मात्रा के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है बच्चों? तो ये देखिए, ये है ऊ की मात्रा और ये एक कविता है, ऊ ऊ की मात्रा वाला, मात्रा वाली कविता है। तो देखिए, एक और था गुलगुला, एक और था बुलबुला, एक और था गुलगुला, एक और था बुलबुला। मीठा मीठा गुलगुला, गुलगुला कैसे होता है? मीठा मीठा, ठीक है। हल्का हल्का बुलबुला, बबल्स जो बुलबुला कैसे? हल्का हल्का, ठीक है। हल्का हल्का बुलबुला। आजा आजा गुलगुला, आजा आजा गुलगुला, जा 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 बुलबुला, जा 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 बुलबुला, बुलबुला जी बुलबुला। तो बच्चों, आप मेरे साथ ये वाला कविता गाइए और मेरे साथ रिपीट कीजिए, ठीक है? तो शुरू करें। एक और था गुलगुला, बोलिए, एक और था गुलगुला, एक और था बुलबुला, एक और था बुलबुला। मीठा मीठा गुलगुला, मीठा मीठा गुलगुला, हल्का हल्का बुलबुला, हल्का हल्का बुलबुला। आजा आजा गुलगुला, आजा आजा गुलगुला, जा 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 बुलबुला, जा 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 बुलबुला, बुलबुला जी बुलबुला, बुलबुला जी बुलबुला।
तो बच्चों, आप ये जो कविता है गाकर प्रैक्टिस कीजिए, याद कीजिए, ठीक है? तो अभी आप क्लियर, ये ये है ऊ की मात्रा, ठीक है? ये है ऊ की मात्रा वाले कविता तो ये है ऊ की मात्रा और ऊ की मात्रा जो आज हम पढ़ेंगे, ये कैसे लिखते हैं? ये है ऊ की मात्रा, ठीक है? उ ऊ, ठीक है। अभी हम देखेंगे ऊ की मात्रा वाले कुछ शब्द। अभी हम देखेंगे ऊ की मात्रा वाले कुछ शब्द। ये ऊ की मात्रा, जैसे हम कैसे बोलेंगे इसे? क ऊ की मात्रा कु, ख ऊ की मात्रा खू, ग ऊ की मात्रा गु, घ ऊ की मात्रा घू, ठीक है। हम कैसे लिखेंगे? क ऊ की मात्रा कु, ठीक है। और बच्चों, जो ऊ की मात्रा है इसे हम वर्णों के नीचे लिखते हैं। जैसे आपने देखा हमने कैसे लिखा, क ऊ की मात्रा कु, और यहाँ पर भी जैसे ऊ की मात्रा लिखा गया है तो वो कहाँ पर लिखा गया है? वो वर्णों के नीचे लिखा गया है, ठीक है। और इसकी ध्वनि ज़्यादा दबाव वाली होती है, ठीक है। जैसे हम बोलेंगे क, ठीक है, ये इतना दबाव वाली नहीं है, हम बोलेंगे कू, तो ये ज़्यादा दबाव वाली है। तो ऊ की मात्रा की ध्वनि ज़्यादा दबाव वाली होती है। समझ में आया बच्चों? हम अभी और कुछ शब्दों को पढ़ेंगे, ठीक है। तो पहला वाला आप देखिए, ये क्या है? ये है फूल। क्या है ये? फूल। हम लिखेंगे यहाँ पर फ ऊ की मात्रा ल, ये हो गया फूल। फूल क्या है? फ्लावर, फूल, ठीक है। अभी हम देखेंगे नेक्स्ट, ये क्या है? तरबूज। क्या है? तरबूज, वाटरमेलन। आपको तरबूज अच्छा लगता है? अभी गर्मी का दिन है और आ, हम बाज़ार में भी बाज़ार में बहुत सारे तरबूज है, ठीक है। और बाज़ार में भी बहुत सारे तरबूज मिलेंगे अभी। सो तरबूज, त र बू ज, तरबूज, वाटरमेलन। ओके, तो अभी हम लिखेंगे त र ब, ऊ की मात्रा, ठीक है? और ये है ज, हो गया तरबूज, वाटरमेलन, तरबूज, ठीक है? तो हमने पढ़ा फूल, तरबूज। और उसके बाद ये क्या है? बोलिए बोलिए, ये क्या है बच्चों? चूहा। ये है चूहा। च, ऊ की मात्रा, ह, आ की मात्रा, चूहा, ठीक है? च, ऊ की मात्रा, ह, आ की मात्रा, चूहा, ठीक है? चूहा चूहा क्या है? रैट, माउस, ठीक है? चूहा। और बच्चों, उसके बाद हम देखेंगे ये क्या है? ये है भालू। क्या है ये? भालू, बैर। कैसे लिखेंगे हम? भ, आ की मात्रा, ल, ऊ की मात्रा हो गया भालू, ठीक है? और एक बार लिखेंगे भ, आ की मात्रा, ल, ऊ की मात्रा, भालू, ठीक है बच्चों। तो अब तक हमने क्या क्या पढ़ा? फूल, तरबूज, चूहा, भालू। ये सब ऊ की मात्रा वाले शब्द हैं। बच्चों, यहाँ पर हम और कुछ ऊ की मात्रा वाले शब्द भी पढ़ेंगे, ठीक है? तो यहाँ पर देखिए, जो पहला लाइन है, जो फ़र्स्ट लेटर है, जो पहला अक्षर है, वहाँ पर ऊ की मात्रा है, ठीक है? फूल, धूल, शूल, भूल, ठीक है? फूल क्या है? फ्लावर। धूल, धूल का मतलब क्या है? डस्ट। और सूल, ठीक है? सूल का मतलब है जो स्पाइक। और भूल, भूल का मतलब है गलती करना, भूल, ठीक है? सूल, धूल, फूल, धूल, सूल, भूल। तो बच्चों, अभी हम जो दूसरा लाइन है वो पढ़ेंगे। यहाँ पर पहला अक्षर में आ की मात्रा है और दूसरा जो अक्षर अक्षर है वहाँ पर ऊ की मात्रा लगाया गया है, ठीक है? तो पहला वाला क्या है? आलू। देखिए, आलू, पोटैटो, आलू, ठीक है? भालू, चालू, बालू, ठीक है? आलू, पोटैटो, भालू, बेर, चालू, क्लेवर एंड भालू, बालू। बालू क्या है? सैंड, ठीक है? तो दूसरा लाइन आप पढ़ रहे हो, आलू, भालू, चालू, बालू। बच्चों, अभी तीसरा लाइन हम देखेंगे। यहाँ पर जो पहला अक्षर है वहाँ पर ऊ की मात्रा लगाकर लिखा गया है, ठीक है? तो पहला वाला क्या है आप पढ़िए, सूरज। क्या है ये? सूरज। उसके बाद पूरब, उसके बाद पूनम और उसके बाद मूरत, ठीक है? सूरज, सूरज क्या है? सन। पूरब, पूर्व दिशा, पूरब दिशा, ठीक है, पूरब, ईस्ट। उसके बाद पूनम, पूनम क्या है? जो फुल मून डे, पूनम। उसके बाद मूरत, मूरत क्या है? आइडॉल, ठीक है। तो आप पढ़िए और एक बार हम पढ़ेंगे फूल, पहला वाला फूल, धूल, सूल, भूल। सेकेंड लाइन आलू, भालू, चालू, बालू। उसके बाद थर्ड लाइन सूरज, पूरब, पूनम, मूरत, ठीक है। बच्चों अभी आप ये बोलिए और अंतर समझिए। जैसे हम ऊ की मात्रा लगाकर इसका मीनिंग कुछ चेंज कर रहे हैं। ऊ की मात्रा अगर यहाँ पर दिया गया है तो उसका कुछ डिफरेंट मीनिंग है, ठीक है। जैसे आप देखिए, बाल, बालू, बाल, बालू। बाल क्या है? बाल, ठीक है, हेयर, बाल और बालू। बालू क्या है? बालू है सैंड, ठीक है, सैंड। तो बाल, बालू, ठीक है। वैसे ही काल, कालू, ठीक है। काल का मतलब होता है जैसे काल, टाइम, ठीक है, भूतकाल, भविष्य, भविष्य काल, ठीक है, वर्तमान काल। तो काल का मतलब है टाइम। तो काल, कालू, कालू का मतलब है जो ब्लैक कलर, ब्लैक की, ठीक है।
काल, कालू। तो बाल, बालू, काल, कालू। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर जैसे हम ऊ की मात्रा लगाकर कुछ नया शब्द लिख रहे हैं, ठीक है? जहाँ पर ऊ की मात्रा नहीं है, वो एक डिफरेंट वर्ड है, जो ऊ की मात्रा है, उसका मीनिंग डिफरेंट है, ठीक है? उसके बाद ये है राज, राजू। राज का मतलब राज करना, राज, ठीक है? और राजू, राज करना मीन्स रूल, राज करना। उसके बाद राजू एक नाम है तो राज, राजू राज, राजू। और उसके बाद काज, काजू। काज हम बोलते हैं ना काम काज तो काज, काजू। काजू है कैशो नट कैशो नट, ठीक है? काज, काजू। और उसके बाद ये क्या है? भाल भाल, भालू, बैर, ठीक है? भाल, भालू। और उसके बाद ये बाज, बाजू, ठीक है? इसका भी मीनिंग डिफरेंट है। बाज का मीनिंग है ईगल और बाजू का मतलब क्या है? जो पास में होते हैं, बाजू में, ठीक है? बाज, नियर बाय, बाजू। तो बाज, बाजू। तो हमने क्या क्या पढ़ा अभी? आपको समझ में आया बच्चों? बाल, बालू, राज, राजू, भाल, भालू। और सेकेंड लाइन देखिए, काल, कालू, काज, काजू, बाज, बाजू। और और एक बात आप देखिए बच्चों, यहाँ पर जो ऊ की मात्रा है, ऐसे भी हम लिखते हैं र, और ऊ की मात्रा हम अगर लिखेंगे तो हम कैसे लिखेंगे? ये है, ठीक है, ये वाला, और ये है ऊ की मात्रा। समझ में आया बच्चों? जैसे हम लिखेंगे रूप, आप देखिए यहाँ पर लिखा गया है र, ऊ की मात्रा प, रूप, ठीक है। और वैसे ही लिखा गया है रूठ, र, ऊ की मात्रा ठ, रूठ, रूप, रूठ, ठीक है बच्चों। अभी हम आ, कुछ वाक्य पढ़ेंगे जो ऊ की मात्रा, जिसमें ऊ की मात्रा का प्रयोग किया गया है, ठीक है।
एक चूहा था, उसका ना, उसका नाम कालू था। तो एक चूहा था, उसका नाम क्या था? कालू था। एक चूहा था, उसका नाम कालू था। वो बहुत ही नटखट था। नटखट का मतलब क्या है? नटखट का मतलब है नॉटी। तो बच्चों, आप कैसे हो? आप नटखट हो या शांत हो? बोलिए। ओके, तो एक चूहा था, उसका नाम कालू था और वो बहुत ही नटखट था। सारा दिन इधर उधर कूदता था। सारा दिन वो क्या करता था? इधर उधर कूदता था। एक दिन वो भूखा था। एक दिन वो भूखा था। एक दिन वो बहुत भूख लगी थी उसे, ठीक है, वो बहुत भूखा था। भीतर पूजा की पूड़ी रखी थी। भीतर क्या रखी थी? पूजा की पूड़ी रखी थी। ये देखिए, पूजा की पूड़ी रखा गया है। उधर खरबूजा भी रखा था और देखिए उधर खरबूजा भी रखा गया है, ठीक है, उधर खरबूजा भी रखा था। तो तरबूज भी रखा था, खरबूजा और तरबूज भी है। तो पूड़ी और खरबूजा, तरबूज रखा हुआ था, ठीक है। तो चूहा कूद कर गया। चूहा कैसे गया? चूहा कूद कर गया। कूट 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 वो आधी पूड़ी खा गया। तो चूहा जब खाता है तो कैसे जो साउंड आता है, कूट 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 कूट, वैसे ना, तो कूट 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 वो आधी पूड़ी खा गया। आधी पूड़ी चूहा खा गया, ठीक है। अभी भी वो भूखा था, लेकिन अभी भी वो भूखा था। आधी पूड़ी खा गया फिर भी वो भूखा था। फिर खरबूजा और तरबूज भी खाया। फिर जो खरबूजा और तरबूज रखा गया था वो भी खा गया। पूजा भागी आई, पूजा भाग कर आई, ठीक है। चूहा कूद कर बिल की ओर चला गया। चूहा कूद कर बिल की ओर चला गया। जब पूजा आई तो चूहा बिल की ओर चला गया, ठीक है। तो बच्चों ये देखिए जो फर्स्ट पेज है, यहाँ पर ऊ की मात्रा वाले शब्द कौन कौन सी है? ये चूहा, कालू, और कूदता, भूखा, पूजा, पूड़ी, खरबूजा, तरबूज, चूहा, कूद कर, ये सब ऊ की मात्रा वाले शब्द हैं। और बच्चों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी ऊ की मात्रा वाले शब्द हैं। चूहा कूद कर, फिर पूड़ी, ठीक है, भूखा, खरबूजा, तरबूज, पूजा और फिर से चूहा कूद कर। तो ये आप पढ़िए और आ, कैसे ऊ की मात्रा वाले शब्द और वाक्य लिखते हैं उसको थोड़ा प्रैक्टिस कीजिए। तो बच्चों अभी आप देखिए, तुक मिलाकर आगे बढ़िए। तुक मिलाकर, जैसे यहाँ पर फूल, फूल क्या लिखा गया है, यहाँ पर फूल, और यहाँ पर हम और कुछ लिखेंगे ऐसे ही, ठीक है। उसके बाद सेकेंड लाइन लिखा गया है आलू, जैसे आलू, उसके बाद क्या आएगा, भालू। ऐसे ही तुक मिलाकर हमें लिखना है, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पर फूल, उसके बाद धूल, भूल, झूल हो गया ऊ की मात्रा वाले और समान तुक वाले शब्द फूल, धूल, भूल, झूल, ठीक है। और उसके बाद आप देखिए जो दूसरा वाला कैटरपिलर है वहाँ पर आलू, उसके बाद क्या आएगा, आलू, भालू, कालू, चालू। पहला अक्षर में आ की मात्रा, दूसरे अक्षर में ऊ की मात्रा, ठीक है। और तो आलू, भालू, कालू, चालू, ठीक है। बच्चों आप अपना क्लास वर्क में ये लिखकर प्रैक्टिस कीजिए, ये भी लिखिए, ठीक है। उसके बाद चित्र के सही नाम पर टिक लगाइए, ये भी आप नोट पर लिखकर थोड़ा प्रैक्टिस कीजिए। चित्र के सही नाम पर टिक लगाइए। खरबूजा, ये है खरबूजा, तरबूज, आलू, ठीक है। तो यह ये क्या है बच्चों? तो बच्चों ये है तरबूज, तो हम तरबूज पर टिक निशान लगाएंगे। उसके बाद जो दूसरा वाला है ये क्या है? ये है फूल। तो यहाँ पर क्या क्या दिया गया है? भालू, फूल, झूला। तो हम कहाँ पर टिक लगाएंगे? फूल, ठीक है, ये है फूल। उसके बाद चूहा, सूरज, चूड़ी, ये क्या है? ये सूरज, तो हम सूरज पर टिक लगाएंगे, ठीक है।
और ये भी आप बच्चों, आप लिख कर ये प्रैक्टिस कीजिए। पहला वाला क्या है? खरबूजा, तरबूज, आलू। ये है तरबूज। उसके बाद भालू, फूल, झूला। तो ये है फूल। उसके बाद चूहा, सूरज, चूड़ी। तो ये है सूरज। बच्चों, यहाँ पर देखिए कुछ शब्द लिखा गया है तो हम क्या करेंगे, जो सही शब्द है उस पर हम टिक लगाएँगे, ठीक है? तो यहाँ पर देखिए खरबूजा, तरबूज, ठीक है? खरबूजा खरबूजा, ठीक है? तो कौन सा करेक्ट है? खरबूजा, ये वाला सही है, ठीक है? उसके बाद ये देखिए तराजू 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 तराजू, ये ऊ की मात्रा है और ये है ऊ की मात्रा, तो ये वाला सही है। उसके बाद ये देखिए कूद कर कूद कर, यहाँ पर कौन सा सही है? ये है कूद कर, ऊ की मात्रा, ठीक है। भालू भालू, ये वाला गलत है और ये सही है, भालू, ठीक है बच्चों। तो हमने आज ऊ की मात्रा वाले शब्दों को पढ़ा और कुछ वाक्यों को भी पढ़ा। तो बच्चों ये आप पढ़िए और हमने जो बताया था ये वाला चित्र के सही नाम पर टिक लगाइए, ये वाला एक लिख कर प्रैक्टिस कीजिए और ये जो तुक मिलाकर आगे बढ़िए, ये दो आप लिखिए, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास हम और कुछ नया मात्रा पढ़ेंगे। धन्यवाद बच्चों।